नमस्कार साथियों, साहित्य, कला और संस्कृति के मंच Kalam Katha में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। Kalam Katha के मंच पे कहानियों का सिलसिला जारी है। इसी श्रृंखला में आज प्रस्तुत है कहानी Pakshi. आइए सुनते हैं कहानी। एक था Pakshi, वह नीले आसमान में खूब ऊंचाई पर उड़ता जा रहा था। उसके साथ उसके पिता और मित्र भी थे। सब बहुत ऊंचाई पर उड़ने वाले पक्षी थे। उनकी निगाहें भी बड़ी तेज थीं। उन्हें दूर दूर की भनक और दूर दूर की महक भी मिलती थी। एक दिन वह नौजवान पक्षी जमीन पर चलती हुई एक बैलगाड़ी को देख लेता है। उसमें बड़े बड़े बोरे भरे हुए हैं। गाड़ी वाला चिल्ला चिल्ला कर कहता है, दो दीमकें लो, एक पंख दो। उस नौजवान पक्षी को दीमकों का शौक था। वैसे तो ऊंचे उड़ने वाले पक्षियों को हवा में ही बहुत से कीड़े तैरते हुए मिल जाते हैं, जिन्हें खाकर वे अपनी भूख थोड़ी बहुत शांत कर लेते हैं। लेकिन दीमकें सिर्फ जमीन पर मिलती थीं। कभी-कभी पेड़ों पर जमीन से तने पर चढ़कर ऊंची डाल तक वे अपना मटियाला लंबा घर बना लेती, लेकिन वैसे कुछ ही पेड़ होते और वे सब एक जगह न मिलते। नौजवान पक्षी को लगा यह बहुत बड़ी सुविधा है कि एक आदमी दीमकों को बोरों में भरकर बेच रहा है। वह अपनी ऊंचाइयां छोड़कर मंडराता हुआ नीचे उतरा है और पेड़ की एक डाल पर बैठ जाता है। दोनों का सौदा तय हो जाता है। वह पक्षी अपनी चोंच से एक पर को खींचकर तोड़ने में उसे तकलीफ भी होती है, लेकिन उसे वह बर्दाश्त कर लेता है। मुंह में बड़े स्वाद के साथ दो दीमकें दबाकर वह पक्षी फुर्र से उड़ जाता है। अब उस पक्षी को गाड़ी वाले से दीमकें खरीदने और एक पर देने में बड़ी आसानी मालूम हुई। वह रोज तीसरे पहर नीचे उतरता और गाड़ी वाले को एक पंख देकर दो दीमकें खरीद लेता। कुछ दिनों तक ऐसा ही चलता रहा। एक दिन उसके पिता ने देख लिया।
पिता ने उसे समझाने की कोशिश की, बेटे, दीमकें हमारा स्वाभाविक आहार नहीं है और उसके लिए अपने पंख तो हरगिज नहीं दिए जा सकते। लेकिन उस नौजवान पक्षी ने बड़े ही गर्व से अपना मुंह दूसरी ओर कर लिया। उसे जमीन पर उतरकर दीमकें खाने की चट लग गई थी। अब उसे न तो दूसरे कीड़े अच्छे लगते, न फल, न अनाज के दाने। दीमकों का शौक अब भी उस पर हावी हो गया था। इस तरह कई दिनों तक पंख के बदले दीमक लेने और खाने का काम चलता रहा। उसके पंखों की संख्या लगातार घटती चली गई। अब वह ऊंचाइयों पर अपना संतुलन साध नहीं सकता था, न बहुत समय तक पंख उसे सहारा दे सकते थे। आकाश यात्रा के दौरान उसे जल्दी जल्दी पहाड़ी चट्टानों, पेड़ों की चोटियों, गुंबदों और बुर्जों पर हांफते हुए बैठ जाना पड़ता था। उसके परिवार वाले तथा मित्र ऊंचाइयों पर तैरते हुए आगे बढ़ जाते। वह बहुत पिछड़ जाता। फिर भी दीमक खाने का उसका शौक कम नहीं हुआ। दीमकों के लिए गाड़ी वाले को वह अपने पंख तोड़ तोड़ कर देता रहा। उसको लगा कि आसमान में उड़ना तो मूर्खों का काम है। उसकी हालत यह थी कि अब वह आसमान में उड़ ही नहीं सकता था। वह सिर्फ एक पेड़ से उड़कर दूसरे पेड़ तक पहुंच जाता। धीरे धीरे उसकी यह शक्ति भी कम होती चली गई और एक समय वह आया जब वह बड़ी मुश्किल से पेड़ की एक डाल से लगी हुई दूसरी डाल पर चलकर या फुदक कर पहुंचता। लेकिन दीमक खाने का शौक नहीं छूटा। बीच बीच में गाड़ी वाला बुत्ता दे जाता, वह कहीं नज़र में न आता। पक्षी उसके इंतजार में दुखी और घुलता रहता। लेकिन दीमकों का शौक जो उसे था, उसने सोचा मैं खुद दीमकें ढूंढूंगा। इसलिए वह पेड़ पर से उतरकर जमीन पर आ गया और घास के एक लहराते गुच्छे में सिमट कर बैठ गया। फिर एक दिन उस पक्षी के जी में न मालूम क्या आया, वह खूब मेहनत से जमीन में से दीमकें चुन चुन कर खाने की बजाय उन्हें इकट्ठा करने लगा। अब उसके पास दीमकों के ढेर के ढेर हो गए। फिर एक दिन एकाएक वह गाड़ी वाला दिखाई दिया। पक्षी को बहुत खुशी हुई। उसने पुकार कर कहा, गाड़ी वाले, ओ गाड़ी वाले, मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा था। पहचानी आवाज सुनकर गाड़ी वाला रुक गया। तब पक्षी ने कहा, देखो मैंने कितनी सारी दीमकें जमा कर ली हैं। गाड़ी वाले को पक्षी की बात समझ नहीं आई। उसने सिर्फ इतना कहा, तो मैं क्या करूं? तभी पक्षी बड़े विश्वास से बोला, ये मेरी दीमकें ले लो और मेरे पंख मुझे वापस कर दो। गाड़ी वाला ठहाका लगाकर हंस पड़ा। उसने कहा, बेवकूफ, मैं दीमक के बदले पंख लेता हूँ, पंख के बदले दीमक नहीं। गाड़ी वाले ने पंख शब्द पर बहुत जोर दिया था। यह कहता हुआ वह गाड़ी वाला चला गया। पक्षी छटपटा कर रह गया। एक दिन एक काली बिल्ली आई और अपने मुंह में उसे दबाकर चली गई। तब उस पक्षी का खून टपक टपक कर जमीन पर बूंदों की लकीर बना रहा था। तो साथियों, ये थी आज की कहानी पक्षी। उम्मीद है Kalam Katha का ये प्रयास आप सभी को पसंद आएगा। Kalam Katha आप सभी से एक बार फिर अनुरोध करता है, यदि आप कहानी, कविताएं लिखते हैं और Kalam Katha के माध्यम से दर्शकों श्रोताओं तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें अवश्य भेजें।